दोस्तों, आप जानते हैं इस बात को कि जिसके जितने फैंस होते हैं उनके उतने ही हेटर्स भी होते हैं डेफिनेटली। लेकिन रवीश कुमार जी को अगर देखा जाए तो उनके जो हेटर्स हैं वो बहुत ही कम लोग हैं और फैंस बहुत ज़्यादा हैं। और जो लोग उनसे हेट भी जो करते हैं वो सिर्फ यही तर्क देते हैं कि शायद रवीश कुमार हो सकता है एक कांग्रेसी पत्रकार हो, या वो कहते हैं कि रवीश कुमार जो है वो कांग्रेस के हाथों बिक गए हैं। ये तर्क वो हवा में तीर की तरह चलाते हैं, लेकिन वो भी इस बात से श्योर नहीं है। दोस्तों, एक्चुअली रवीश कुमार जो है वो एंटी बीजेपी नहीं है, वो एंटी गवर्नमेंट है। फ़िलहाल की गवर्नमेंट के विरोध में वो वीडियोस बनाते हैं, सवाल करते हैं। और पहले जब मनमोहन जी की सरकार थी उस वक्त भी वो सरकार से सवाल करते थे। तो एक्चुअली वो एंटी बीजेपी नहीं बल्कि एंटी गवर्नमेंट है। और मुझे लगता है रवीश कुमार जी कांग्रेस से बिके नहीं है। इसके मुझे लगता है दो रीज़न्स मैं बता सकता हूँ जिसकी वजह से ये श्योर हो जाएगा कि वो कांग्रेस के पत्रकार नहीं है, कांग्रेस के बिके हुए नहीं है। दोस्तों, पहला पॉइंट तो ये कि मान लीजिए अगर रवीश कुमार जी को बिकना ही होता तो वो इस पूरी दुनिया की सबसे महंगी पार्टी से बिक जाते, यानी बीजेपी से, ना कि वो कांग्रेस से बिकते, जो खुद उनके पास उनका इलेक्शन लड़ने का पैसा नहीं है, जो ख़त्म होने जा रही है। तो अगर रवीश कुमार को बिकना ही होता तो सबसे रिचेस्ट पार्टी बीजेपी के हाथों बिक जाते। तो सबसे पहला पॉइंट तो ये है। और दूसरा पॉइंट मुझे लगता है कि अगर रवीश कुमार जी अगर पैसों की आस ही उन्हें होती तो वो एनडीटीवी में फ़िलहाल टिके रहते, क्योंकि एनडीटीवी को अडानी जी के ख़रीदने के बाद एनडीटीवी काफ़ी रिच हो जाएगा, उसके जो कैमरास हैं वो काफ़ी अच्छे क्वालिटी, महंगे क्वालिटी के अब लिए जाएंगे, बैकग्राउंड डेकोरेशंस भी चाहे हो, एडिटिंग क्वालिटी हो, सब कुछ एनडीटीवी का बदल जाएगा, काफ़ी रिच चैनल बन जाएगा, उसका इनकम सोर्स भी बढ़ जाएगा और उसमें जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो पत्रकार हैं, डेफिनेटली उनके सैलरीज भी लगभग डबल हो जाएंगी। तो अगर रवीश कुमार जी को पैसा या पॉपुलैरिटी चाहिए थी तो वो इसी तरह एनडीटीवी में कंटिन्यू करते, उनकी सैलरी भी बढ़ जाती, उनकी पॉपुलैरिटी ऑलरेडी इतनी ज़्यादा है और भी ज़्यादा बढ़ जाती एनडीटीवी में होने की वजह से, क्योंकि वो और भी ज़्यादा पॉपुलर हो जाता एनडीटीवी चैनल। तो मुझे लगता है रवीश कुमार पैसों में इतना इंटरेस्टेड नहीं है, इसीलिए उन्होंने एनडीटीवी को फ़िलहाल छोड़ दिया है। मुझे लगता है ये दो रीज़न्स ये साबित कर सकते हैं कि रवीश कुमार जो है वो ना बिके हुए हैं ना कांग्रेसी पत्रकार हैं। दोस्तों, आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि आप क्या सोचते हैं, क्या रवीश कुमार कांग्रेस के पत्रकार हैं या फिर निष्पक्ष पत्रकार हैं। आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। Thank you so much guys.
बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल पूछा है। बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल पूछा है।